हलो गाइस कैसे हैं आप सब आज हम पढ़ेंगे HTML सेरीज में HTML इंपुट टाइप्स के बारे में हमने फॉर्म के अलग-अलग फील्स देखें उसके अलग-अलग अट्रिब्यूट्स देखें फॉर्म के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड वीडियो में हमने यह सब देखा अगर आपने उन वीडियो को अभी नहीं देखा है तो उससे पहले देख लिजिए क्योंकि उन में मैंने बेसिक चीजे बताई हैं फाइल्स की और बेसिक टाइप्स बताए हैं और उनके कुछ इंपॉर्टेंट एट्रिब्यूट्स भी हमने बताए हैं और इंपुट टाइप्स हमने बहुत सारे उसमें देखे जैसे टैक्स डेडियो बटन एक्सेट्रा तो वह चीजे मैंने जो बताई वह तो इंपॉर्टेंट है ही लेकिन उनके अलावा भी और बहुत सारे टाइप्स और एट्रिब्यूट्स होते हैं जो फॉर्म टैग में इंपॉर्टेंट होते हैं अभी देखते हैं कि और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टाइप से हैं तो यहां पर देखें इंपुट टैप रिसेट और रिसेट बटन आपके जो फॉर्म आप फिल करेंगे उसका वैल्यू वह रिसेट कर देता है एक्जांपल पर हम आते हैं जैसे कि मैं यहां पर इंपुट टाइग लिखता हूं और उसके वैल्यू मैं देशेट कर देता हूं आदी सेट ब्राउजर में मैं आता हूं और इसे रिफ्रेश्ट करता हूं और मैं आपर फॉर्म फिल कर देता हूं तो जैसे ही यहां पर आप देखिए तीन बटन आपको देख रहे हैं हमने अभी अभी यहां पर रिसेट बनाए है रिसेट बटन तो हमने जो एक फॉर्म फिल किया है अगर जैसे ही हम रिसेट बटन दबाएंगे आपको फॉर्म फिल से वैसे का वैसे ही और यहां पास का आम इसले गायर नहीं हुआ क्योंकि हमने यहां पर और रिडियूस की वेल्यू देखे रखी है कि देखिए वेल्यू श्रीवी टेख इसे अगर मैं हटा देता हम तो वो भी यहां पर डिस्प्ले नहीं होता इंपुट टाइप फाइल यह क्या होता है इंपुट टाइप मैं कंड Qudya अप यहां अफ्लोड कर सकते हैं इसकर इमेज हो सकता है वीडियो हो सकता है कि इसे देखते हैं इसमें अई बैया दिखे दे रहता हूं और इनपुट मैंने लिखा डॉट और यहां पर मैं लिखता हूं da जैसी मैंने फाइल दिया, मैं और बीयार दे रहता हूं थाकि आपको अच्छे से यह शो हो, ब्रावजन में चलते हैं, जैसी हम चूस फाइल में क्लिक करेंगे, तो आपको यह फाइल सेलेक करने का दे रहा हैं, देखें फाइल सेलेक कर सकते हैं, और अगर चाहे तो, आप images भी select कर सकते हैं, ऐसा है यहाँ पर, तो यह होता है input file, simply type equal to file लिखे, type number से आप समझ रहे हैं कि यह numeric input field देगा, means आप number देंगे इन में, जैसे कि आप example पर देख सकते हैं, label for number, so input field में हमने type दिया है number, और आप चाहें तो restriction रख सकते हैं number के बीच में कि आप कितने से कितने range का number यहाँ पर चाहिए, जैसे कि हमने लिखा यहाँ पर, एक से लेके 5 तक का चाहिए, और हमने उसके लिए एक attribute लगाया है, minimum 1 और maximum 5, इस मैं copy करता हूँ, और मैं इसे paste कर देता हूँ, यहाँ पर, save करता हूँ, browser में आता हूँ मैं यहाँ पर, विप्रश किया, तो देखिए, यहाँ पर number को select करने के लिए एक यहाँ पर arrow बना हुआ है, और आप अपने range के हिसाप से ही यहाँ पर जा सकते हैं, जैसे 1 से 5 हमने व देखिए, वो 5 तक यहाँ पर जा रहा है, और एक से वो start हो रहे हैं, तो यह होता है input type number, जिसमें आप अपना minimum और maximum value decide कर सकते हैं, अब input type range, यह क्या होता है, input type range means, यहाँ पर numbers जो होते हैं, उनको उतना important आप नहीं देंगे, जैसे कि गरने से आप brightness बढ़ेंगे, brightness अगर अस्ती है, अगर उसे आप 82 कर देते हैं, 81 कर देते हैं, तो कोई भी विश्यू नहीं है, तो आप type range की value slider के तो कंट्रोल करते हैं, example पर हम देखते हैं इसे, copy करता हूँ, मैं इसे यहाँ पर paste कर देता हूँ, पेस्ट कर दिये मैंने, अब जैसे मैं इसे ब्राउजर में आता हूँ, रिप्रेच करता हूँ, देखिए, brightness is between 0 to 100, तो देखिए, इसे हम slide कर सकते हैं, जहाँ पर value matter नहीं करते हैं कि कितना है, क्या है, हम brightness बढ़ा सकते हैं, volume बढ़ा सकते हैं इससे, अपने हिसाप साफी से state कर सकते हैं, input type search, यह searching field के लिए use होता है, जैसे कि आप Google search करते हैं, आप Amazon में product search करते हैं, लेकिन इसका जो behavior है, वो एक text field जैसा होता है, जैसे हमने पढ़ा था input type text, उसी के जैसे यह behavior करता है, example पर हम इसे देखते हैं, मैं इसे copy करता हूँ यहाँ से, इसे simply paste करता हूँ यहाँ और एक बियार दे देता हूँ, और यहाँ पर एक label लगा देता हूँ मैं, और इसे भी मैं search का नाम दे रहे हूँ, search, जैसे ही मैं ब्रावजर पर आउँगा, refresh करूँगा, अब आप देखिए, यह search field आ चुक है, जो कि एक दम text जैसा behavior कर रहे, जैसे ही आप इसमें को tag करेंगे, देखिए, लेकिन यह cancel का option आजाता है, बट as a work यह जो करता है, text के रूप में करता है, अब input type tell, इसमें जो field होता है, वो telephone number को यहाँ पर contain करता है, और इसे हम copy करते हैं, paste किया मैंने, देखिए, यहाँ पर हमने pattern दिया हुआ है, pattern equal to, 0 से 9 तक की value आप देंगे, और 10 digit का वो होगा, ठीक है, और यहाँ पर हमने type b tell दे दिया है, तो इसे हम example पर देखते हैं, example पर यहाँ पर मैं feel कर लेता हूँ, अपना नाम से भी टैप हो गया, पासवार्ड आप को कुछ भी दे सकते हैं, और email में यहाँ पर दे देता हूँ, shi.com और यहाँ पर यहाँ पर चलते हैं, जैसे कि मैं 10 digit का नंबर डाला और यह 10 से जादा हो गया, अगर हम इसे submit करेंगे तो देखिए यह आपको बोलेगा please match the request format, आपने जो format दिया है वो 0 से 1 के बीच होना चाहिए, मतलब एक numeric value होना चाहिए और 10 digit का होना चाहिए, तो यहाँ पर यहाँ पर ज्यादा है इस लिए रच शो करेंगे और जैसे कि आप character अगर लिख देंगे इसमें character तो भी आपको यह रच शो करेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर पैटन दिया हुआ है ध्यान से रिखिए 0 तो 9 के बीच में होना चाहिए, अब जैसे ही मैं इसमें 10 number लिखता हूँ, वो यहाँ पर submit हो जाएगा, देखें, input type time यह क्या होते हैं, means आप अपना time चुन सकते हैं यहाँ पर, मैं इसे simply यहाँ पर से copy करता हूँ, और इसे यहाँ पर paste कर देता हूँ, ब्रावजर पर इसे देखते हैं, तो देखिए, selected time यहाँ पर लिखा हूँ है, जैसे ही आप इसमें click करेंगे, यह यहाँ पर आप अपना time चुन सकते हैं, जोन भी यहाँ पर दिया हुआ है, PM रखेंगे, AM रखेंगे, यह सब भी यहाँ पर दिया हुआ है, यह से आप select कर सकते हैं, तो यह होता है, इन्पुट टैप time, आगे देखेंगे, इन्पुट टैप week, यह क्या होते हैं, तो इसे मैं, तो इसे मैं copy और paste करता हूँ यहाँ बे, यहाँ बे मैं आता हूँ, और इसी time की जबा हूँ, इसे paste कर देते हैं, id week1 है, तो label में भी यहाँ पर week1 आप लिखेंगे, तभी label इन्पुट के साथ bind हो पाया रहा, और यहाँ पर भी, आप लिख दीजिए week, तो मैं simply browser पर जाता हूँ, यहाँ पर हम request करेंगे, और देखिए week, week यहाँ पर आ चुग है, जैसे ही आप इसमें click करेंगे, यह यहाँ पर, देखिए, आप विख भी चून सकते हैं, 47, 46, 49, तो यह था type equal to week, I hope guys, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe वीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, अगर आपको वीडियो से related कुछ doubt होता है, तो please मुझे mail कीजिए, description पर mail है, ऐसे ही support करते रहिए guys, thank you guys for watching, मिलते है next video